Hello student, my name is Manish. मैं इस वीडियो पर बात करने वाला हूं छत्तीसगढ़ बोर्ड परीक्षा 2022 कक्षा 12वीं विषय गणित का सॉल्यूशन इस वीडियो पर बताने वाला हूं। तो स्टूडेंट, वीडियो को लाइक, शेयर और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले। इसका पीडीएफ टेलीग्राम ग्रुप पर मिलेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन पर जाकर डाउनलोड करें और इसका सॉल्यूशन मिलेगा वेबसाइट पर, गूगल पर टाइप करें Parmeshwari Coaching डॉट कॉम। प्रश्न क्रमांक पहला, यदि a बराबर तीन माइनस दो lambda, lambda plus one two four एक अव्युत्क्रमणीय अवयव है तो लैम्डा का मान ज्ञात कीजिए। Zero to pi by four tan x d x का इंटीग्रेशन क्या होगा इसको बताना है। अवकल समीकरण d y by d x equal to one plus x square one plus y square को हल कीजिए। यदि mod of a equal to one, mod of b equal to two तो a dot b equal to one दिया है तो थीटा का मान ज्ञात कीजिए। अवकल समीकरण sec square x tan y d x plus sec square y tan x d y equal to zero को हल कीजिए। सातवां प्रश्न, यदि किसी सरल रेखा की दिक् को ज्याएं cos alpha cos beta cos gamma है तो सिद्ध कीजिए कि sine square alpha plus sine square beta plus sine square gamma equal to two. समाकलन cot x upon log sine x d x का मान ज्ञात कीजिए। ये प्रतिस्थापन विधि से आपको इसको हल करना है। प्रश्न क्रमांक नौवां, y इक्वल टू ई की पावर x की पावर थ्री हो तो d y by d x का मान ज्ञात कीजिए। इसके बाद सारणिक का मान ज्ञात करना है, यहाँ पर सारणिक का मान दिया हुआ है। ग्यारहवां प्रश्न, y equal to tan inverse square root one minus cos x by one plus cos x हो तो d y by d x का मान ज्ञात कीजिए। सिद्ध करना है cos inverse four x cube minus three x equal to three cos inverse x. उसके बाद सिद्ध करना है अथवा वाला प्रश्न दिए गए, दोनों में से कोई एक प्रश्न को हल करना है। दो tan inverse root x equal to cos inverse one minus x by one plus x, यहाँ पर इसका मान ज्ञात करना है तो सारणिक और अवयव वाले चैप्टर से अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना है। के के किस मान के लिए फलन f x equal to x square minus two x plus three upon x plus one यदि x not equal to minus one के यदि x इक्वल टू वन तो n इक्वल टू वन पर सतत है, इसको आपको प्रूव करना है। उसके बाद आई इंटीग्रेशन निकालना है, इसका समाकलन ज्ञात करना है। Sine x upon sine x minus a d x का समाकलन ज्ञात कीजिए। उच्चिष्ट और निम्निष्ट मान आपको ज्ञात करने आना चाहिए। Sine x plus cos x का उच्चिष्ट मान ज्ञात कीजिए। F x equal to e की पावर ऑफ टू एक्स और g x equal to log root x, x is greater than zero, तो f O g x g O T x का मान ज्ञात कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एटीन नंबर का। माना कि एन धन पूर्णांकों का एक समुच्चय, यदि एन इंटू एन समुच्चय में परिभाषित एक संबंध आर ऐसा हो कि A B R C D A plus B B plus C, जहाँ पर ए बी सी डी आपका नेचुरल नंबर को बिलोंग करेगा, तो आर एक तुल्यता संबंध है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये भी। अवकल समीकरण का मान ज्ञात करना है। उसके बाद बीसवां प्रश्न, सदिश ए बी और सी का मान दिया हुआ है, समतली है तो लैम्डा का मान ज्ञात कीजिए। यहाँ पर mod of A equal to three, mod of B equal to five, mod of C equal to seven, तो A vector plus B vector plus C vector equal to zero. तो प्रूफ करना है कि ए तथा बी के बीच का एंगल पाई बाई थ्री है। उसके बाद प्रायिकता के प्रश्न दिए गए, तो ये प्रायिकता वाले चैप्टर्स को अच्छे से कर ले तो यहाँ से आप पासिंग स्कोर कर सकते हैं। आव्यूह, सारणिक, प्रायिकता, ये तीन चैप्टर्स को, तीन टॉपिक्स को अच्छे से कवर कर ले। यदि यादृच्छिक चर x का प्रायिकता बंटन नीचे दिया हुआ है तो इसका मान आपको ज्ञात करना है, k का मान, और यहाँ पर p x is less than three, p x is greater than six. उसके बाद एक रेखा एक घन के विकर्णों के मध्य अल्फा बीटा गामा डेल्टा कोण बनाती है, तो आपको सिद्ध करना है cos square alpha cos square beta cos square gamma plus cos square आपका delta equal to four by three. उसके बाद प्रारंभिक संक्रियाओं का प्रयोग करते हुए यहाँ पर ए इनवर्स का मान ज्ञात करना है। ए इनवर्स इक्वल टू, पहले आपको आव्यूह, आव्यूह का पहले मॉड निकालना पड़ेगा, मापांक निकालोगे, उसके बाद इसको ए इनवर्स को ज्ञात करोगे। उसके बाद पच्चीसवां प्रश्न, समाकलन के क्वेश्चन को अच्छे से देख लेना है। N d x upon a square plus cos square n plus b square sine sine two x का मान ज्ञात कीजिए। पच्चीसवां प्रश्न भी I am P है। छब्बीस तो very very I am P question, इसमें से एक क्वेश्चन जरूर आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं समाकलन के अनुप्रयोग से। दीर्घवृत्त x square by sixteen plus y square by nine से घिरे क्षेत्रफल ज्ञात करना है। परवलय four y equal to three x square तथा रेखा two y equal to three x plus twelve से घिरे क्षेत्रफल ज्ञात करना है। यहाँ पर आलेखी विधि से रैखिक प्रोग्रामन, ये भी आपका यही एक चैप्टर है, यहाँ पर भी अच्छे स्कोर कर सकते हैं। इनमें से क्वेश्चन जरूर आता है। आलेखी विधि से रैखिक प्रोग्रामन को हल करना है। उसके बाद दो रेखाओं दो रेखाएं यहाँ पर दिया गया जिसके समीकरण और उनके बीच की न्यूनतम विधि, न्यूनतम दूरी को आपको ज्ञात करना है। कौन सी विधि से? कार्तीय विधि से। एक रेखा एक घन के विकर्णों के साथ अल्फा, बीटा, गामा और डेल्टा कोण बनाती है, तो इसको आपको प्रूव करना है। ये रिपीटेड क्वेश्चन है यहाँ पर। उसके बाद y equal to A e की power of m x plus b e power of n x, तो दर्शाना है कि यहाँ पर d square y upon d x square minus m plus n d y by d x plus m n y equal to zero. तो इनमें से आपके बहुत सारे क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम पर आएंगे। आपको प्रिपरेशन अपने बुक से ही करना है, अच्छे से करिए, मॉडल पेपर को भी देखिए, साथ में बुक को भी प्रेफर कीजिए। तो thanks for watching video, subscribe the channel, thank you.